फिर एक बार आप सबका स्वागत है। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं playit app Me Apne Photo Ka Theme Kaise Lagaye. अगर आप ये जानना चाहते हैं अपने फ़ोटो का थीम प्लेइट एप्लीकेशन में किस तरह से लगाया जाता है तो आपको ये video शुरू से लास्ट तक देखना होगा। उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको प्लेइट एप्लीकेशन ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मी वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। मी वाले ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर थीम का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्लेइट एप्लीकेशन का जो थीम होगा वो सब आप यहाँ पर से देख सकते हैं। आप चाहे तो इन्हें अपने थीम में लगा सकते हैं, प्लेइट ऐप के थीम में लगा सकते हैं। और यहाँ पर आपको प्लस का आइकन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर से आपका फ़ोन का गैलरी ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको फ़ोटो का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर से आपको अपना इमेज सेलेक्ट करना है जिसे आप इस एप्लीकेशन में लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर से हम एक इमेज सेलेक्ट कर लेंगे, हम ये वाला इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज आ चुका है। अब इसे आप इस तरह से क्रॉप करना चाहते हैं तो क्रॉप कर सकते हैं। इस तरह से आपको क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पर डन में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इमेज है वो लग चुका है। अब यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी है, इसे आप यहाँ पर से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर ब्लरी का ऑप्शन है, आप इसे इस तरह से ब्लर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कलर का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर से आप कलर भी लगा सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर आपको इन सबको करने के बाद आपको यहाँ पर कंफर्म में क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलेगा चेंज बैकग्राउंड का, तो यहाँ पर से आप बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर कंफर्म में क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पर से इसे एडिट करना चाहते हैं तो एडिट कर सकते हैं। इन यूज का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा। तो अभी हम इसे बैक कर देंगे और यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि जो हमारा इमेज था वो हमारे इस एप्लीकेशन में ऐड हो चुका है। तो, तो इस तरह से आप प्लेइट एप्लीकेशन में अपने इमेज का थीम लगा सकते हैं। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.